आज जो टॉपिक में आप सभी लोगों को बताने जा रहा हूँ, वो थोड़ा सा एडवांस टॉपिक है कुछ ऐसी ताले मैं आपको आज सिखाने की कोशिश करूँगा, बताने की कोशिश करूँगा जिनके बारे में वो अप्रचलित कह लें या फिर अल्प प्रचलित तो कह ही लें क्योंकि बहुत से कम ऐसे शास्त्रिय गायक और वादक हैं जो इन तालों का भी इस्तिमाल करते हैं कौन-कौन सी हैं ये ताले हैं? 9 मात्रा, 11 मात्रा, 13 मात्रा वैसे मैंने कई बार अप्रचलित और अल्प प्रचलित तालों पर बात की है जहां मैंने 14 मात्रा, 15 मात्रा यानि पंचम सवारी या गजजहंपा या दीपचंदी ऐसी तालों का जिक्र किया है उनको उनके बोल, उनकी बांट, उनका उपयोग सिखाया है लेकिन आज मैं 9 मात्रा, 13 मात्रा और 11 मात्रा ये तीन ऐसी अल्प प्रचलित ताले यानि बहुत जादा फेमस नहीं है ये साड़े 6 मात्रा, साड़े 7 मात्रा, साड़े 8 मात्रा ये तो मैं बता चुका हूँ लेकिन ये 9-11-13 मेरे ख्याल से इस चैनल पर मैंने अभी तक नहीं बताया था तो आज मैंने सोचा कि क्यों न आप सभी लोगों को इन तालों से भी अवगत कराया जाए इन तालों के बारे में भी बताया जाए जो थोड़ी से अलप प्रचलित हैं और खास करके इंस्टूमेंटल में इनका इस्तमाल जादा होता है इसलिए भी शायद याल पर प्रचलित हैं कि गायन में बंदिशन जो हैं जादातर तीन ताल, जपताल, एक ताल तक सीमित रह गई हैं और बहुत कम ऐसे लोग हैं जो गुणे जन हैं वाकई वो ऐसी विशम मात्राओं में भी बंदिशन बनाते हैं तो आज पूरा वीडियो देखिए और जानिए कि 9 मात्रा, 11 मात्रा और 13 मात्रा के क्या बोल हैं कैसे ये ताले हैं, क्या इनकी बांट है और इनका उपयोग करेंगे तो कैसा साउंड करेगा बंदिश में खुद से मिलने को मैं कैसी खुदी लाओं आनाते ना एनू आनाते नारी ना एनाते ना एनाते ना एनू ली ना एनू दा एनू सा गम दगम दनि द गम सा नी दनि द गम ग सा देंदर इंदर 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 पतिता न के तुम पतेता उद्धारन के सबेधावु मशरन तिहारी पतिता न के तुम पतेता उद्धारन जनम जनम का मैल है मन पर जनम जनम का मैल है मन पर जनम जनम का मैलह मनपर आमर तुम भावसागर तारण पतितन के तुम पतितन के तुन्ना धीदिना देधिना देंतरिक्ट देन्ना तुन्ना देंदिना देंतरिक्ट देन्ना पतितन के तुम पतितन के के तुम पतेत उद्धारण जनम जनम का मेल हमन पर अमर तुम भवसागर तारण पतेत अनके राग भिन्वी शडज में यह नौ मात्रा में मैंने आपको एक बंदिश सुनाई इसको छोटा खयाल बोल लिजिए मध्य दृत लए की बंदिश बोल लिजिए क्योंकि ना तो ये मध्य लए है ना ये बहुत जादा दृत है तो ये मध्य दुरुत लाए की बंदिश जिस प्रकार से मध्य विलंबित एक लाए होती है जो ना तो जादा विलंबित होती है ना जादा मध्य होती है जो दोनों की बीच में जूल रही होती है वो मध्य विलंबित कहलाती है उसी तरह से जो दुरुत और मध्य के बीच में तो उस बंदिश से एक example उधार लेके आप सभी लोगों तक मैं 9 मात्रा का challenge है वो लेकर आ रहा हूँ 9 मात्रा, 11 मात्रा और 13 मात्रा ये कुछ ऐसी ताले हैं जैसे कि मैं तालों की जातियों के बारे में कई बार बता चुका हूँ जिसमें की तिस्त्र जाती यानि तीन तीन की जाती जिसमें दादरा आती है जिसमें एक ताल का एक रूप भी आता है एक ताल का एक प्रकार है जो तिस्त्र जाती में आता है तीन के खंड में आता है चतुस्त्र जाती जो चार का खंड है जिसमें तीन ताल कहरवा और एक ताल का एक रूप वो भी उसमें आता है फिर आ जाती है खंड जाती है खंड जाती में आपकी जपताला जाती है दो तीन की जाती है और रूपक जो है वो आपकी मिश्र जाती की है 3-2-2 या 2-3-2 ये जो चलन है 7 का चलन ये मैं कई डीटेल में बता चुका हूँ तो इसलिए भी मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ ऐसी एक और जाती है जो है संकीन जाती यानि कि नौ मात्रा की जाती ये मैं पहले भी जातियों में जब मैंने बताया था ताल की जातियों का टापिक तब भी मैंने इस चीज का जिक्री किया था कि नौ मात्रा की जो ताल होती है वो संकीन जाती में आती है जिसका चलन जो है वो 2-2-2-3 का है यानि 2-2-2-6 और 6 प्लस 3 is equal to 9 अब ये जो 2-2-2-3 का चलन ये किस तरह से है एक, दो, तीन, चार, पांच, है, साथ, आठ, नौ एक, दो, तीन, चार, पांच, है, साथ, आठ, नौ यही चलन इस्तमाल करके ग्यारह मात्रा बन जाती है और तेरह मात्रा बन जाती है कैसे? एक, दो, तीन, चार, पांच, है, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारह एक, दो, तीन, चार, पांच, है, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारह और इसी में दो और एड़ कर दो तो तेरह मात्रा हो जाती है एक, दो, तीन, चार, साथ, आठ, नौ, देस, ग्यारा, बारा, तेरा, एक, दो इस तरह से दो, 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 के आगे तीन जुड़ दिया जाए ये खास करके जैसे कि मैंने बताया instrumental में इस्तिमाल होने वाली चीज है ये जो ताल है ऐसा नहीं कि गायन में इस्तिमाल नहीं होती वैसे मैंने एक वीडियो दिया भी था जिसमें मैंने जिक्र किया था कि क्यूं ऐसा होता है कि जादातर जो बंदिशे हैं जो छोटे खयाल हैं वो तीन ताल में होते हैं क्योंकि तीन ताल जो है symmetrical ताल है यानि इक्वल विभाजन है उसका चार-चार-चार-चार का तो सरल पड़ता है किसी को भी समझने में इसलिए जादातर गीत कहरवा में होते हैं क्योंकि एक आम इंसान भी उस चाल को पकड़ सकता है उस चाल में अपने आपको रमा के उस संगीत का आनंद ले सकता है लेकिन नौ मातरा, साथ मातरा, पांच मातरा या दस मातरा ये थोड़ी विशम हैं ऐसी हैं जो थोड़ी सी आम इंसान को asymmetrical है क्योंकि तो जैसा कि मैंने पहले भी बोला है कि समान को समझना संभव है, आसान है समान को समझना आसान है लेकिन असमान को समझना असंभव के समान है ये चीज मैंने पहले भी कही थी कि ऐसा हो जाता है, जब हम asymmetrical कोई भी चीज देखते हैं तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है उसको tackle कर बाना, कि यार यार ये कैसा हो गया alien जैसा हो जाता है, कुछ जीब सा लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए संगीत में अगर आप हैं, तो हर ताल हर राग का रस है अपना discord भी एक चीज होती है, आप सिर्फ यमन भूपाली जो harmony में हैं उनको हम accept कर पाते हैं लेकिन western music में या फिर करनाटक संगीत में कई ऐसी रागे हैं जो discord पर हैं अब जैसे आप देखें, नट भहरव अब इसमें ये तो chord है, लेकिन ये भी chord है, लेकिन ये थोड़ा सा discord है, या ये discord है, यानि ये harmony नहीं बन रही है स्वर समबाद नहीं बन रहा है, लेकिन ये भी अपने आप में एक भाव को डिपेक्ट करता है, वो भाव हमारा भयानक रसका हो सकता है, विबत्स रसका हो सकता है कि अगर कहीं हमें कुछ अनुहोनी दिखानी है, कि कुछ अज्यात साहिज, इसके बारे में हमें कुछ मालूम नहीं, तो हम नेट भहरव का इस्तेमाल करते हैं ये, डिस्कॉर्ड है, ये बिलकुल सुनने में अच्छा नहीं लगता है है न, तो अफकॉर्स ही बात है कि भायानक और विबत्स रस, महसूस होने में अच्छा नहीं कि जो थोड़ी डिस्कॉर्ड है, यानि कि थोड़ी से विशम है, उन विशम का भी आनंद लेना, यही तो संगीत का सारा खेल है, संगीत में और है क्या, सम चलते चलते विशम हो जाना, और तब भी सम बने रहना, और विशम परिस्तिती से लौट कर सम पर आना, यही तो सा तो यही तो खेल है तो यह खेल जब विशम तालों में होता है तो और ज़ादा कमाल होता है भी आपने देखा कि इसकी जो ताली पड़ेगी अगर मैं नौ मातरा की ताली लगाओं तो वो दिन तेरे किट दिन आ तुन आ दिन दिन आ दिन हैना खाली भरी इसकी अब ऐसी कुछ ज़ादा डीटेल में मैं जा नहीं रहा है तो और नाम बता रहा हूं क्योंकि नाम भी क्या है कि लोगों ने रखे हुए अलग अलग जैसे जो नौ मातरा का ठेका आपको जादातर मिलेगा अभी मैंने आईशाला में पले किया तह मुबाइल में वो मत त allowed म आधात और पूरा तो मत ताल म हैसा इसका नाम है नौ मातरा का अठारा मातरा की होती है वो लक्षमी होती है तो हमें नामों के चक्र में जादा पढ़ना न जा या किसी टेबल पे बजा दिया मैंने या गा दिया या नाच दिया तो वो विभाग आपके पल्ले नहीं पड़ेगा आपको विभाग पता नहीं चलेगा क्यों कि वहां बोल नहीं थे तो बोलों में जादा खोना नहीं है बांट में खोना है क्योंकि बांट जो है वो समा तो दो और बढ़ाने तो धेंद 11 मात्रा की करें तो रुद्र ताल उसका नाम कई लोग रुद्र भी भोलते हैं जैसे 9 की मत्त हो गई 11 की रुद्र भी एक नाम पढ़ता है लेकिन लोग अपने-अपने डंक से बोलते हैं इसलिए मैं नाम बतानी रहा सब लोग अलग-अलग नाम रखते है, तो धिन sound, खत्ता जोड़ दिया मैंने, तो क्या हुआ, गयरा वांतरा बन गई, अब गय लो गयरा वांतरा बन गई, आफ तत्रकित, ये भी जोड़ देते हैं, तो वो सब के अपने अपने बोल हैं, लेकिन ये जो चाल मैंने बताई न, ये जो बोल हैं, ये आपको एक ताल से वैमिलियर लग रहे होंगे। ऐसा लग रहा होगा जैसे एक ताल के बोलें। उन्हीं के बोलों को चुन कर ये नौ, ग्यारा और तेरा बनती हैं। ये हो गई ग्यारा और इसी में दो और बोल कोई से भी जोड़ दो वो आपकी तेरा तक पहुंच जाएग ना, तुन, ना, कता, तिरिक, दिन, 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 ना, दिन। ऐसे कुछ भी रैंडम बोल उसमें आ सकते हैं जो तबले वाले इस्तमाल भी करते हैं। बांट मैंने बोला, अगर आपने समझ लिया और उसमें अगर आपने लएकारी का इस्तमाल करके उसका अभ्यास किया, त ऐसे ये मैंने शुरू में बोला कि एक रेर टॉपिक है, एडवांस ताले हैं, ऐसा होना नहीं चाहिए। हम सभी लोग तीन ताल सीखते हैं, हम सभी लोग कहरवा भी सीखते हैं, बहुत कम लोग जब ताल सीखेंगे, रूपक सीखेंगे और दादरा सीखेंगे, बहुत कम लोग ठाह दुगुन चौगुन के परे जाके तीन गुना पांच गुना साथ गुना सीखेंगे उसी तरह से 9-11-13 को छोड़ दिया गया है जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए इसमें क्या ऐसा जादा मुश्किल है सिर्फ एक विशमता ही तो है तो अगर आप देखें काईदे से तीन ताल को अगर आप ठाह दुगुन चौगुन करते हैं तो बराबर बराबर परता है इसलिए आप कर लेते हैं कहरवा का ठाह दुगुन चौगुन करते हैं क्योंकि equal division परता है तो ये बोल बड़े आसान से हैं, जादा कुछ मुश्किल ताल नहीं है, इस्तमाल भी मैंने बता दिया, अब इसी में ये जो बंदिश भी बन जाती है, कोई से भी आप बंदिश बना सकते हैं इसमें, जो नौ मात्रा के अंदराद आ जाए, ठीक है, जैसे अभी जो चल रही यह जो तीन मात्राएं, इनको डबल में बजाया जाता है, यह तो हो गया सिंगल, अब इसी को डबल लेकारी का इस्तमाल करके, यानि दो गुना का इस्तमाल करके भी बजाया जाता है, अब आप देखेंगे इसकी ताली बड़ी टेडी पड़ती है क्योंकि नौ है यानि साड़े चार है अगर आपने सिंग आधी लए में ताली लगाई तो नहीं लगा पाएंगे बड़ा मुश्किल पड़ेगा अफ से आपका आधा पला वो शुरू होता है तो इसकी कई बार ताली ऐसे लगाई जाती है तो नहीं लोग ऐसे लगा लेते हैं कि जो जहां जहां तक तो दो की बांट है वहां सिंगल लगा ली और बाकि डबल कर दिया ये भी एक तरीका है लोग अपना सकते हैं लेकिन जो अब जो भी इसकी खाली भरी है वह आप किताबों से देख सकते हैं या फिर स्क्रीन पर आ रही होगी मैं उतना जादा उसमें घौर किया नहीं क्योंकि उसको उप्योग मुझे जादा नजर नहीं आ रहा है इसलिए हम उस खाली भरी को रहने देते हैं एक बार सिर्फ गिं देन ना तुन ना धेन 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 ध यह मननने इसकी ठाहा दोगुन चोगुन करी अब और सरल थोड़ी लए कम करके अगर आपको सुनाओ तो धिन यानि गिंती में कर देता हूं तो और आसान पड़ेगा एक दो तीन चार पांच है साथ आट नो दोगुनाओ एक दो तीन चार पांच है साथ आट नो एक दो तीन चार पांच है साथ आट नो एक दो तीन चार पांच है साथ आट नो एक दो तीन चार पांच है साथ आट नो एक दो तीन चार पांच है साथ आट नो एक दो तीन चार पांच है साथ आट नो एक दो तीन चार पांच है ऐसा जरूरी नहीं है कि ये जो विभाग प्रेजन्ट किये गए हैं आपके सामने यही हर बार इस्तमाल हूँ इसका एक्जांपल में आपको दे कर जाने वाला हूँ एक गीत मैं आपको सजेस्ट करूँगा गंश्याम वासवानी जी की कॉमपोजिशन है बजमे खास यूट्यूब चैनल पर अप्लोड हुआ है प्रतिबा सिंग बागहिल जी का गाया हुआ है और दीबक पंडित सहाब का म्यूजिक है मेरे खैल से उसमें आलोग श्रिवास्त है वहां जब आप देखेंगे कि कहरवा की बांट कैसे बदली गई है कहरवा की बांट चार चार होती है इसमें चार है नहीं इसकी शुरुवात में जो छोटा सा म्यूजिक बज़ता है वहां बांट बदल दी है कहरवा की कहरवा की वैसे बांट होती है चार चार की लेकिन इसमें जो बांट आई है वो है एक, दो, तीन, चार पांट, छैसा, आट एक, दो, तीन ये बांट ली गई है यानि रूपक की चाल ली रूपक प्लस वन फ्री, टू, टू, वन ये आठ मातरा की बांट ली है और इसका इस्तिमाल किया है एक दो तीन चार पांट चैसा आट एक दो चार पांट चैसा आट एक दो चार पांट चैसा आट एक दो चार पांट चैसा आट इसी तरह से परीक्षनर जब संगीत में होते हैं तो कुछ नया निकलता है जैसे जगजीत सहब जगजीत सहब ने आट मातरा की एक नई बांट का इस्तमाल करके घजलों में और गीतों में अपना प्रयोग किया था और वो थी तीन-तीन-दो ये भी आट मात्रा है ये भी कहरवाए तो इस तरह से जब डिफरेंट बांट आप सीखते हैं किसी ताल की तो आपको और जादा मालूम चलता है कि कितनी संभावनाएं हैं संगीत म में उपज की कुछ क्रियेटिविटी की उसी तरह से मेरे दादा गुरू जी की एक बंदिश सुना कर मैं इस वीडियो को इंड करूंगा जो दस मात्रा में है लेकिन दस मात्रा की बांट जो है जबताल की नहीं है इस चलन की है जो संकीन जाती मैंने अभी आपको बताई सं आल रचना है वो दस मात्रा है लेकिन उसमें उन्होंने जप्ताब न लगा कर ऐसी ही चलन का इस्तमाल किया और वह दिए नियुदिन और देन लेकिन उन्होंने बолжet अब वो बंदिश में आपको सुनाता हूं अब यह आपने देखा कि उस बंदिश में 10 मात्रा ही बज रही थी लेकिन बोल बज रहे थे क्योंकि जो बंदिश की जो चाल जा रही थी वो उस तरह की थी अगर उसमें उन्होंने जपताल लगा दी होती तो वो विपरीत जाता विरोधा भास महसूस होता कि जपताल की बांट 2-3-2-3 की है जो कि साउंड करती 1-2-3-4-5 1-2-3-4-5 लेकिन बंदिश जा रही है 1-2-1-2-1-2-1-2 बराबर की जा रही है तो बराबर का ही उन्होंने ठेका जो है इन्वेंट कर दिया एक नई चीज बना दी तो इस तरह से आप तालों की बांट भी बदल सकते हैं तो 9-11-13 यह मैंने आज आपको सिखाई है इनकी ठादुगुण चोगुण करिए ठादुगुण तिगुण चोगुण पांच गुण शेगुण जितना आप लाइकारी कर सकते हैं वो करिए और इसमें कुछ-कुछ नहीं-नहीं रचनाए नौ मात्रा में मेरे पिता जी का एक भजन जो मा दुरुगा पर है वो मैंने आपको सुनाया हुआ है अभी फिर से सुना देता हूँ भगवती माता तुरगां भवाने तो ये नौ मात्रा में मादुरुगा का भजन जो मेरे पिता जी ने लिखा क्योंकि नवदुरुगा तो नौ मात्रा का इस्तमाल उस भजन में किया गया है तो इस तरह से कुछ ने कुछ एक्सपरिमेंट आप करिए नौ, ग्यारा, तेरह क्या और भी विशम बीच की मात्रा ही लेकर आईए ये पंदरा के भी अलग-अलग ठेके होते हैं तो मैं कुछ न कुछ आपके लिए इसी तरह से नया लाता रूँगा इस पर इतने व्यूज नहीं आएंगे ज्यादा लोग इसे पसंदने करें क्योंकि अजीव सा टॉपिक है, थोड़ा मुश्किल टॉपिक है लेकिन जो लोग कॉलेजिस में या यूनिवर्सिटीज में या फिर अपने अलग म्यूजिक क्लासिस में सीख रहे हैं अगर ये information उनसे बची हुई है तो वो मैं उन तक पहुचाने की पूरी कोशिश करता हूँ जो किताबों में भी है लेकिन कोई पढ़ता नहीं उनको क्योंकि छोड़ दी जाती है तो संगीत प्रभावर्ड ने हमेशा यही काम किया है जो टॉपिक छोड़ दिया गया हो लोगों के द्वारा उस ही टॉपिक को उठा कर हमने बात की है और यही हमारी खासियत है और यही हम करते रहेंगे उम्र भर तो देखते रहें इसी तरह यूट्यूब चैनल हमारा और सब्सक्राइब जरूर करें कॉमेंट करें लाइक कमेंट शेर करें और बताएं हमें आपको और क्या नया टॉपिक जाही जानने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद